हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपको इस वीडियो में। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों बैंक ऑफ महाराष्ट्र का अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म जो है वो आप कैसे भरोगे। दोस्तों ये वीडियो जो है वो एजुकेशन पर्पस के लिए होने वाली है, जस्ट फॉर एजुकेशन पर्पस के लिए होने वाली है। और जो भी मैं यहाँ पे फॉर्म में डिटेल्स भर के बताऊँगा या सिखाऊंगा आपको फॉर्म भरना, वो आपको किसी भी कोई भी व्यक्ति से आपका किसी भी व्यक्ति का नहीं है। ये जस्ट आपको जो भी डिटेल्स दिखाऊंगा फॉर्म में भर करके, ये दोस्तों आपको डेमो डिटेल्स होंगे सभी के सभी, ठीक है। तो ये फॉर्म आपको टोटल छः पेज का ये फॉर्म होता है। ये फॉर्म आपको डायरेक्टली जो है वो आपको बैंक ब्रांच में ही मिल जाएगा। और इस फॉर्म को भरने के बाद दोस्तों अकाउंट खुलवाना होता है, खाता खुलाने का फॉर्म है, अकाउंट ओपनिंग का फॉर्म है। तो इस फॉर्म को कैसे भरना है और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि अकाउंट ओपनिंग करते टाइम कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स आपके जो है वो आपको लगने वाले हैं। तो डॉक्यूमेंट्स की मैं बात करूँ तो सबसे पहले आपको फॉर्म भरना होगा, दूसरा आधार कार्ड की फ़ोटो कॉपी देनी होगी, आपको पासपोर्ट साइज जो है फ़ोटो भी लगेगा, आपको साथ ही साथ सिग्नेचर वगैरह भी करने होते हैं, साथ ही साथ पैन कार्ड भी अगर आपके पास है तो भी लगेगा, पैन कार्ड भी लगेगा। और आपको एक kyc आईडी लगेगी, यानी कि आपको kyc सबसे पहले कंप्लीट करनी होगी। आपको एक kyc account, C K Y C number वगैरह, अकाउंट वगैरह ज़रूरत होती है, तो वो आपको बैंक में ही प्राप्त हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आप स्पेशली आपको जो है फॉर्म भरना बताऊंगा, फॉर्म आपको कैसे भरना है। सबसे पहले दोस्तों यहाँ पे आपको अपने ब्रांच का नाम लिखना है। तो सबसे पहले मैं आपको साफ साफ बता देना चाहता हूँ, this video is just made for education purpose and all the details in given in this video is just used for demo only, okay? तो फर्स्ट ऑफ ऑल सबसे पहले चलो मैं आपको आपको फॉर्म भरना बताऊंगा। तो फॉर्म कैसे भरेंगे, सबसे पहले दोस्तों मान लो एग्जांपल फॉर मेरे पास बैंक ऑफ महाराष्ट्र का कोई ब्रांच है, एग्जांपल के तौर पे सदर ब्रांच। तो यहाँ पे आपको, आपको एस ए, ठीक है, S A D A R Sadar, और उसके बाद कैपिटल में ही भरना होगा दोस्तों, ब्लू या ब्लैक पेन से B R A N C H, इस तरह से सदर ब्रांच। एक एक बॉक्स में ब्रांच कोड जो भी आपका मान लो वो आपको भर देना है। एग्जाम्पल के तौर पर मैंने एक दो तीन लिख दिया। अकाउंट जो है नया अकाउंट खुला रहे हो तो जस्ट इस पर टिक कर दीजिएगा। उसके बाद अभी तक आपको कस्टमर आईडी नहीं मिली होगी और ना ही अकाउंट नंबर आपका मिला होगा। तो दोस्तों आपको सिंपली यहाँ पे आपको जनरल के अकाउंट पे टिक करना होगा और अकाउंट टाइप कैसा अकाउंट रखना है, नॉर्मल अकाउंट तो नॉर्मल के ऑप्शन पे टिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पर्सनल डिटेल्स में आपको सिंपली ऑल डिटेल्स आपका भरना होगा। जैसे कि दोस्तों आपका जो भी नेम हो गया, यहाँ पे नेम में आपको यहाँ पे एम आर लगा लेना है, ठीक है, एम आर। उसके बाद आपको यहाँ पे अपना नाम लिख लेना है, फर्स्ट नेम, ठीक है, यहाँ पे, और यहाँ पे ला, लास्ट नेम, ठीक है। तो यहाँ पे मान लो मेरा एग्जाम्पल के तौर पे नाम है मेरा Sanjit kumar, तो मैं यहाँ पे एस ए, ठीक है, एन जे आई टी संजीत लिख लिया। और लास्ट नेम इधर बोला गया है तो लास्ट नेम इधर आपको लिखना है होगा दोस्तों के यू M A R है इधर, ठीक है ठीक है। अगर मान लो मेरा नाम रहता है एग्जाम्पल के तौर पे आ, मदन लाल सिंह, तो मेरे को मदन यहाँ पे लिखना होता, लाल यहाँ पे लिखना होता और सिंह यहाँ पे लिखना होता, ठीक है। तो यहाँ पे आपको डेट ऑफ बर्थ अपना फिर डाल देना है, जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ होगा वो डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे डाल दीजिएगा इस बॉक्स में। अगर आप पुरुष होंगे तो मेल के ऑप्शन पे टिक कर दीजिएगा, अगर आप महिला होंगे तो फीमेल के ऑप्शन पे टिक कर दीजिएगा, या अगर आप लड़की भी होंगे तो भी फीमेल के ऑप्शन पे टिक कर दीजिएगा। मैरिटियल स्टेटस में अगर आपकी शादी हो चुकी है तो मेरिट के ऑप्शन पे टिक मार्क कर दीजिएगा। अगर आप अभी तक शादी आपकी नहीं हुई है तो आप अनमेरिड के ऑप्शन पे टिक कर दीजिएगा, ठीक है। उसके बाद अगर आप यहाँ पे अपना नेम और स्पाउस में अगर आप अपना पत्नी का नाम या पति, अगर आप जैसे मान लो मैं हूँ तो मेरा अगर पत्नी का नाम यहाँ पे एम आर एस, ठीक है, एम आर एस, और यहाँ पे मान लो एग्जांपल के तौर पे मेरी पत्नी का नाम है मौसमी, तो यहाँ पे M A U S M I लिख दूंगा, ठीक है। और मान लो मेरी शादी नहीं हुई है तो आपको इस बॉक्स को आपको खाली ही छोड़ देना है। आपको यहाँ पे नंबर ऑफ डिपेंडेंट्स, मान लो अगर मेरी शादी हो चुकी है तो आप पर कितने व्यक्ति डिपेंडेंट्स हैं, मतलब मान लो मैं घर में कमाने वाला हूँ तो मेरे ऊपर टोटल चार व्यक्ति डिपेंडेंट है, तो यहाँ पे फोर लिख दूंगा। उसके बाद नेम ऑफ गार्जियन वगैरह यहाँ पे आपको लिखना है। उसके बाद दोस्तों नेशनलिटी में आपको यहाँ पे लिख लेना है इंडियन का, इस पर टिक मार्क कर देना है। अगर आप यहाँ पे स्टूडेंट हैं तो स्टूडेंट के ऑप्शन पे टिक मार्क कर दीजिएगा, और अगर आप दोस्तों स्टूडेंट नहीं हैं, आप प्राइवेट सेक्टर में जॉब करते हैं तो इस पर टिक कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों सिंपली आपको ये ऑर्गेनाइजेशन वाला फॉर्म नहीं भरना है। आपको यहाँ पे एनुअल इनकम बतानी है कि आपको एनुअल इनकम कितनी होती है। तो अप्रोक्स मान लो मेरे को दो लाख रुपए इनकम एनुअल इनकम है, तो यहाँ पे दो लाख मैं लिख लूँगा। मेरा रिलीजन पूछा गया है तो आप कौन से धर्म से आप आते हैं, तो मैं हिंदू रिलीजन से आता हूँ, तो यहाँ पे हिंदू के ऑप्शन पे टिक कर दूंगा। फिर यहाँ पे कैटेगरी में मैं ओबीसी आता हूँ तो ओबीसी के ऑप्शन पे टिक कर दूंगा। डिसेबिलिटी, क्या मैं एक अपंग व्यक्ति हूँ, तो नहीं हूँ, मैं बिल्कुल ठीक ठाक लड़का हूँ, ठीक ठाक मतलब मेरा शरीर है, तो यहाँ पे नो के ऑप्शन पे टिक कर दूंगा। और मैं कितना पढ़ा लिखा हूँ तो वो पढ़ा गया, पढ़ा लिखा वाला बारा पूछ रहा है, तो यहाँ पे मैं ग्रेजुएट हूँ, तो मैं यहाँ पे ग्रेजुएट के ऑप्शन पे टिक मार्क कर दूंगा। उसके बाद दोस्तों आपको नीचे आ जाना है और यहाँ पे रेजिडेंशियल एड्रेस में दोस्तों यहाँ पे जो है रेजिडेंस रेजिडेंट इंडिविजुअल के ऑप्शन पे टिक मार्क कर दूंगा। और यहाँ पे country tax residence in India only और नोट इन अदर, तो यहाँ पे आपको एस के ऑप्शन पे टिक कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका जो भी पैन कार्ड नंबर है, ठीक है, आ, अगर आपका पैन कार्ड है तो पैन कार्ड नंबर डाल दीजिएगा, अगर नहीं है तो नहीं डालिएगा, कोई दिक्कत नहीं आपका। लेकिन दोस्तों यहाँ पे जो मोबाइल नंबर मांगा गया है, ठीक है, एक सेकेंड दोस्तों, यहाँ पे जो अभी आपका मोबाइल नंबर दिया गया है नाइन वन करके, आपका जो भी मोबाइल नंबर होगा वो बाहर दीजिएगा। आपको अपनी ईमेल आईडी डाल दीजिएगा, अगर आपको पता हो तो, नहीं पता है तो मत मत डालिएगा। और टेलीफोन नंबर, ईमेल आईडी आप ज़रूर से डाल दीजिएगा, जो A B C D at the rate Gmail dot com करके होता है ना आपका मेल आईडी, सभी व्यक्तियों का मेल आईडी होता है, तो वैसा आपके पास में मेल आईडी मिला होगा तो वो मेल आईडी ज़रूर से डाल दीजिएगा, बाद में नेट बैंकिंग नेट बैंकिंग वगैरह में दिक्कत नहीं होगा। हालांकि ये सब telephone office number, telephone residential number, ये सब आप खाली छोड़ सकते हो। उसके बाद यहाँ पे बोला गया है प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के तौर पे आप कौन से डॉक्यूमेंट्स दे रहे हो, तो मैं यहाँ पे अपना प्रूफ ऑफ आइडेंटिटी के तौर पे मैं अपना दे रहा हूँ वोटर आइडेंटिटी कार्ड, यानी कि मेरा पहचान पत्र, यानी कि एपिक कार्ड, तो यहाँ पे इस पर टिक कर दूंगा। और मेरा जो भी वोटर कार्ड में ही एपिक नंबर लिखा होता है, एपिक नंबर यहाँ पे डाल दूंगा। इश्यू डेट भी उसमें लिखा रहता है तो इश्यू डेट यहाँ पे लिख दूंगा। ये आपको भरने की नहीं ज़रूरत है। एक्सपायरी डेट वोटर कार्ड में ही आपका वोटर कार्ड नंबर लिखा होगा ऊपर में ही, फोटो के ऊपर, वो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा। और इश्यू डेट आपका नीचे लिखा होगा तो वो डाल दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों लोकल एड्रेस यहाँ से आपसे पूछा जा रहा है कि आपका अब एड्रेस क्या है, तो यहाँ पे दोस्तों आपको रेजिडेंस के ऑप्शन पे, रेजिडेंशियल के ऑप्शन पे टिक मार्क करूँगा। उसके बाद एड्रेस डालना होगा तो यहाँ पे एड्रेस में V I L V I L L करके विलेज विलेज हो गया। उसके बाद मान लो मेरा गांव का नाम है एग्जाम्पल के तौर पे एक्स वाई जेड, तो यहाँ पे लिख दूंगा एक्स वाई जेड। फिर मैं लिखूंगा पोस्ट, तो पी ओ एस टी, फिर पोस्ट का मेरा जो भी नाम है पोस्ट का नाम यहाँ पे लिख लूँगा। उसी तरह पूरा अपना एड्रेस डाल देना है। फिर आपको यहाँ पे अपना सिटी का नाम लिखना है, तो मेरा मान लो सिटी का नाम है हजारीबाग, तो यहाँ पे एच ए जेड ए अपना हजारीबाग लिख दूंगा। फिर यहाँ पे जिला का नाम अपना लिखूंगा। फिर स्टेट जो भी होगा, मान लो मेरा स्टेट है महाराष्ट्र, तो यहाँ पे एम ए एच ए अपना बॉक्स में भर लेना है। और कंट्री कोड जो है वो प्लस यहाँ पे नाइन वन है, तो यहाँ पे कंट्री कोड नाइन वन कर देना है। हालांकि ये आपको भरने की ज़रूरत नहीं होगी, नहीं भरना आपको इसको। आप अपना एरिया पिन कोड जो है ना दोस्तों, वो आप यहाँ पे एरिया पिन कोड जो है वो आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, जो भी आपका पिन कोड है एरिया पिन कोड वो डाल दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों परमानेंट एड्रेस, यहाँ पे दोस्तों लोकल एड्रेस और परमानेंट एड्रेस में क्या डिफरेंट है थोड़ा सा समझ लीजिएगा। लोकल एड्रेस मान लो मैं जहाँ काम करता हूँ दिल्ली में, तो यहाँ पे लोकल एड्रेस जो हो गया मेरा दिल्ली का हो गया, और परमानेंट एड्रेस जो मेरा महाराष्ट्र का है तो यहाँ पे मेरा महाराष्ट्र वाला एड्रेस हो जाएगा। अगर दोनों एड्रेस, मेरा लोकल एड्रेस भी यहाँ पे जो है महाराष्ट्र का मैंने डाला है, तो यहाँ पे भी मैं अपना महाराष्ट्र का लोकल रेजिडेंस जिस तरह से यहाँ पे मैंने डाला सेम टू सेम मैं यहाँ पे भी डाल सकता हूँ। उसके बाद दोस्तों प्रूफ ऑफ एड्रेस के तौर पे आप यहाँ पे दोस्तों एक बात यहाँ पे आप ध्यान से समझ लीजिएगा कि यहाँ पे आपको यहाँ पे प्रूफ ऑफ एड्रेस, ठीक है, does not current address provide please any document below. तो अगर आपका Proof of local residence address, और जो दोनों एड्रेस अगल अलग अलग हैं, देख सकते हो यहाँ पे लिखा है if the proof of address provide does not contain contain current address please provide any of the document below. तो दोस्तों आपको ये सब डालने की ज़रूरत ही नहीं होगी, जस्ट आप यहाँ पे इस पर भी टिक कर सकते हो, आप आ, इस पर टिक कर दीजिएगा और उसके बाद अपना आधार नंबर यहाँ पे डाल, मतलब आधार कार्ड का नंबर जो है वो डाल दीजिएगा। फिर डिक्लेरेशन अब आ गया है आपका, तो डिक्लेरेशन के टाइम दोस्तों यहाँ पे सिंपली जो है ये फॉर्म जो है ऑथेंटिकेट टू बैंक यस पे क्लिक कर लेना, यहाँ पे अपना फ़ोटो चिपका दीजिएगा एक, यहाँ पे अपना जो भी साइन होगा वो साइन कर लीजिएगा। और जहाँ से आप ये फॉर्म भर रहे हो उस जगह का नाम आपको इस बॉक्स में लिख देना है। जिस दिन आप ये फॉर्म भर रहे हो, मान लो आज का डेट जो है वो हमारा है इकतीस जनवरी, तो यहाँ पे थ्री वन ज़ीरो एक दो हज़ार दो ज़ीरो दो चौबीस, ठीक है, इस तरह से डेट आपको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद दोस्तों आपको ये सब for use, for office use में आपको ये सब आपको भरने की कोई भी ज़रूरत नहीं है। उसके बाद दोस्तों ये आपका जो फॉर्म है सेकेंड नंबर, ये है आपका फर्स्ट, यहाँ पे <clears throat> पार्ट टू आ गया है फॉर्म। अब आपको यहाँ पे ये बताना है कि आप किस प्रकार का अकाउंट रखना चाहते हो। तो दोस्तों आई, आई आपको यहाँ पे अपना नाम लिख लेना है, जो भी आपका नाम होगा। और ये आपको दोस्तों सेविंग अकाउंट आप खाता खुलवा रहे हो तो सेविंग अकाउंट यहाँ पे ये दोस्तों आपको भरने की ज़रूरत नहीं है, ये सब आप मत भरना, ठीक है। तो आपको यहाँ पे सेविंग अकाउंट खुला रहे हो तो यहाँ पे सेविंग के ऑप्शन पे टिक कर लेना, ठीक है। अगर आप करंट अकाउंट खुला रहे हो तो करंट अकाउंट के ऑप्शन पे टिक मार्क कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एनी वन यहाँ पे ज्वाइंट खाता खुला रहे हो कि सिंपल सेल्फ अकाउंट खुला रहे हो, तो यहाँ पे मैं सेविंग अकाउंट खुला रहा हूँ और मेरा सेल्फ अकाउंट होगा तो इस पर टिक कर दूंगा। और एटीएम कार्ड के लिए दोस्तों आपको यहाँ पे फर्स्ट एप्लीकेंट यस, तो यहाँ पे एटीएम कार्ड पे आप अपना नाम क्या रखना चाहते हो वो नाम आप यहाँ पे डाल दीजिएगा, अपना नाम लिख लीजिएगा। एग्जाम्पल के तौर पे दोस्तों जस्ट आपको एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ, हालांकि ये मैं पूरा दोस्तों यहाँ पे देखो सेविंग अकाउंट के ऑप्शन पे टिक मार्क कर दूंगा और मैं सेल्फ अकाउंट एसेस करने वाला हूँ तो यहाँ पे सेल्फ के ऑप्शन पे भी टिक कर दूंगा। और फिर जो मैं अकाउंट पे अपना एटीएम कार्ड में जो लूँगा, एटीएम कार्ड के ऊपर मेरा नाम क्या रहेगा तो वो अपना नाम में मान लो एग्जांपल फॉर मेरा नाम है Sanjit kumar, तो यहाँ पे संजीत लिख दूंगा, Sanjit kumar बॉक्सेस में ही आपको भरना है। मेरे को यहाँ पे लिखने में दिक्कत हो रही है बट आपको दिक्कत नहीं होगा दोस्तों। और आप किस प्रकार का कार्ड लेना चाहते हो तो रुपे कार्ड लेना चाहते हो तो रुपे के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। ये एटीएम कार्ड का एक प्रकार होता है रुपे और वीज़ा, तो यहाँ पे रुपे के ऑप्शन पे टिक मार्क कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों आपको इनमें से क्या-क्या चीज़ चाहिए, ठीक है। वीडियो काफ़ी लंबी हो रही है दोस्तों हमारी, आ, तो दोस्तों यहाँ पे आपको आ, क्या चाहिए, तो यहाँ पे चेकबुक भी चाहिए होगा। चेकबुक मुझे नहीं चाहिए तो नो के ऑप्शन पे टिक कर दूंगा। यहाँ पे ट्रांजैक्शन राइट्स, तो यहाँ पे एस पे क्लिक कर देना है। ये सेकंड एप्लीकेंट इसलिए दिया जा रहा है क्योंकि अगर कोई ज्वाइंट खाता खुलवाता है तो सेकंड एप्लीकेंट के ऑप्शन पे टिक मार्क कर देगा, लेकिन मेरा सिंगल अकाउंट है, इंडिविजुअल अकाउंट है, तो मैं फर्स्ट एप्लीकेंट के ऑप्शन पे क्लिक किया हूँ। और एस एम एस अलर्ट में चाहता हूँ येस, फ़ोन बैंकिंग सर्विसेज चाहता हूँ येस, मोबाइल बैंकिंग सर्विसेज चाहता हूँ येस, पासबुक आपको चाहिए तो ज़रूर चाहिए, और स्टेटमेंट मंथली चाहिए तो नोट रिक्वायर्ड के ऑप्शन पे भी आप टिक कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों सिंपली इसी तरह पढ़ पढ़ करके आपको ये सब भरते चले जाना है। आपको फिक्स डिपॉजिट नहीं करवानी है दोस्तों, तो यहाँ पे सिंपली आपको यहाँ पे भरने की कोई ज़रूरत नहीं है, इसको आप खाली छोड़ सकते हो। ऑटो स्वीप का भी ये ऑप्शन आप खाली छोड़ सकते हो। आरडी भी अभी आपको नहीं करवानी तो ये भी ऑप्शन जो है वो खाली छोड़ सकते हो। उसके बाद हमारा मेन आता है दोस्तों, यहाँ पे एक नॉमिनी का फॉर्म आता है। तो आप अपना नॉमिनी किसको रखना चाहते हो, तो नॉमिनी जिसको भी, जिस व्यक्ति को रखना चाहते हो उस व्यक्ति का यहाँ पे डिटेल्स डालना होगा। जैसे कि दोस्तों यहाँ पे नॉमिनी का डिटेल्स, आपको नॉमिनी का नाम, नॉमिनी का मोबाइल नंबर, उसके साथ क्या रिलेशन है, उनका एज क्या है, वो सब आपको डाल देना है। साथ ही साथ दोस्तों अगर नॉमिनी माइनर है तो उसका डिटेल्स वगैरह यहाँ पे डालना होता है, हालांकि ये डालने की ज़रूरत ही नहीं पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको सिग्नेचर वगैरह एप्लीकेंट नॉमिनी का नाम जोड़ने के बाद सिग्नेचर थंब वगैरह डाल देना होता है। और लास्ट में फॉर ऑफिस यूज़ में ये आपके ऑफिस वाले ही फॉर्म भरेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको जो नीचे है आपको अब आपका फॉर्म जो है वो कंप्लीट हो चुका है। और अंतिम में दोस्तों आपको फॉर्म के लास्ट में अंत में आपको जस्ट अपना एक सिग्नेचर जो है वो आपको कर लेना है अंतिम में, बस एक लास्ट सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट, तो यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर लीजिएगा। और यहाँ पे भी दोस्तों आपका फॉर्म जो होता है वो फाइनली आपका फॉर्म जो भर करके कंप्लीट हो गया। तो इस तरह से दोस्तों आप फॉर्म भर सकते हो। नॉमिनी का डिटेल्स मैं थोड़ा सा और, अ, सही तरीके से और थोड़ा डिटेल्स तरीके से आपको बता दूं कि नॉमिनी वाला ये फॉर्म जो है वो आप कैसे भरोगे। तो दोस्तों आपको नॉमिनी का फॉर्म कुछ इस तरह से भरना है। सबसे पहले दोस्तों आपको यहाँ पे आई के बाद में आपको अपना नाम लिख लेना है। उसके बाद दोस्तों I want to printed in the passbook, तो यहाँ पे यस पे क्लिक कर देना है। जहाँ जहाँ मैं टिक कर रहा हूँ वहाँ वहाँ आप टिक मार्क भी कर दीजिएगा। उसके बाद टाइप ऑफ डिपॉजिट, तो यहाँ पे आप डिपॉजिट नहीं कर रहे हो तो ये आपको खाली छोड़ना है। और डिटेल्स ऑफ नॉमिनी में, जैसे मान लो मैं नॉमिनी में, जैसे मैं अपने भाई को नॉमिनी रखना चाहता हूँ तो यहाँ पे नेम में डिटेल्स ऑफ नॉमिनी में अपने भाई का नाम लिखूंगा और मोबाइल नंबर अपने भाई का मोबाइल नंबर यहाँ पे दे दूंगा। उसके बाद दोस्तों date of birth of nominee, ठीक है, तो ये आपको इन केस ऑफ माइनर, जिसके अगर नॉमिनी 18 साल से कम का रख रहे हो तो उस केस में आपको नॉमिनी का डेट वगैरह डालना है। तो उसके बाद दोस्तों आपको कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, जस्ट अपना नाम और अपना मोबाइल नंबर, सॉरी नॉमिनी का नाम ठीक है। क्योंकि दोस्तों अगर इन केस अगर आप खाता खुलवाते हो और बाद में अगर आपके साथ कुछ भी दुर्घटना या किसी भी प्रकार की कुछ भी क्षति होती है तो नॉमिनी वो व्यक्ति होते हैं जिन जो आपके बाद आपके अकाउंट को एसेस कर सकते एसेस कर सके और आपके अकाउंट से पैसे वगैरह मतलब लेन देन और मतलब ट्रांजेक्शन वगैरह कर सके, ठीक है। हालांकि नॉमिनी की ज़रूरत कभी लाइफ में पड़ती नहीं है, तो नॉमिनी आप डालो या ना डालो, हालांकि आपको ज़रूर से डाल लेनी चाहिए नॉमिनी का नाम और नॉमिनी का मोबाइल नंबर। उसके बाद दोस्तों आपको मैं यहाँ पे नीचे जो है यहाँ पे सीधी सा बात बोला गया है, सिग्नेचर ऑफ एप्लीकेंट में यहाँ पे सिग्नेचर कर लेना है, एड्रेस डाल देना है जो भी एड्रेस होगा, और नॉमिनी का जो भी एज है वो आप एज डाल दीजिएगा, ठीक है। एज अ नॉमिनी यहाँ पे आपको नहीं डालना है, ठीक है। ये आपको ये नहीं डालना है, ये ना ये भरना है आपको, ना ये भरना है, ना ये भरना है, ना ही ये भरना है। ये भरना है तब जब नॉमिनी जो है आपका वो उसकी एज 18 साल से कम हो, ठीक है। तो नॉमिनी तो आप ऐसे किसी को नहीं डालना, अपने माता पिता या अपने भाई जो आपसे बड़े हैं उनका ही नॉमिनी में डिटेल्स डालिएगा। और लास्ट में दोस्तों आपको यहाँ पे अपना सिग्नेचर कर लेना है। सिग्नेचर करने के बाद यहाँ पे विटनेस जो है, जो आपका जो आप अकाउंट एसेस कर रहे हो, जिनको नॉमिनी डाल रहे हो, तो कोई दो विटनेस लगते हैं, तो नेम और उनका सिग्नेचर और यहाँ पे एड्रेस, फिर दूसरे विटनेस का नेम, सिग्नेचर और एड्रेस, ठीक है। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है अकाउंट ओपनिंग का अकाउंट खाता खोलने का फॉर्म भर सकते हो। दोस्तों मैंने अपने तरीके से तरीके से पूरे बताने का आपको प्रयास किया है, फिर भी अगर किसी प्रकार की कोई भी पूछताछ करनी है, कुछ भी आपको पूछना है अकाउंट रिलेटेड, अकाउंट ओपनिंग से संबंधित, तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि आप मुझे नीचे कमेंट कर दीजिएगा। बाकी दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। और दोस्तों मैं देखो इतनी लंबी वीडियो बन गई, फिर भी मैंने अपने जो मैंने अपने स्तर पर पूरी बताने की आपको प्रयास किया है कि किस तरह से आपको क्या काम करना है। लेकिन दोस्तों अगर किसी प्रकार की कोई भी डाउट आती है, किसी प्रकार की कोई भी पूछताछ करनी है, तो आप मुझे नीचे कमेंट कर दीजिएगा। हालांकि दोस्तों आपको अकाउंट ओपनिंग करने के लिए फॉर्म भरते टाइम जितनी भी ज़रूरत पड़ती है, जो जो डिटेल्स आपको भरने की ज़रूरत पड़ती है, वो सभी डिटेल्स मैंने आपको बता दिया है। फिर भी कोई भी दिक्कत या कोई भी डाउट आता है तो आप मुझे नीचे कमेंट कर दीजिएगा। वीडियो देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you, thanks for watching the video.